कुमार गंधर्व ने लटा मंगेशकर के बारे में जो अपने विचार व्यक्त किये हैं और लटा मंगेशकर स्वर्ख कोकिला गायकी में उनका एक विशेश युगदान और ऐसा माना जाता है कि लटा की गाने में क्या था कैसा प्रभाव था उनकी गाने की सहली कैसी थी इस बारे में कुमार गंधर्व ने अपने लेट में अपने विचारों में यह व्यक्त किया है यह मैं आपको बदलाने जा रहा हूँ प्रभाव साली रीटी से व्यक्त होता है ऐसा माना जाता है कि लटा के गाने में करुणा रश विशेश प्रभाव साली रीटी से उन्होंने अपने गाने को व्यक्त किया है पर कुमार गरंदा यह कहते हैं कि मुझे खुद पर बात नहीं पड़ती मेरा अपना मत है कि लटा ने करुण रश के साथ उतना न्याय नहीं किया बजाए इसके मुग्द सिंगार की अभी बैक्ती करने वाले मर्द या डूटले के गाने लटा ने बहुत अच्छे से गाए है मेरी दिस्ती से उसके गायन में एक और कमी है यहां कुमार गंधा लटा मंगेशकर के बारे में कहते हैं कि लटा मंगेशकर ने जो गाने गाए हैं जो उनका स्वर था उस बारे में उन्होंने यह कहा है यह कहना कखिन होगा कि इसमें लता का दोस्ट कितना है और संगीत निर्देशकों का दोस्ट कितना है लता का गाना समानते उची पट्टी में रहता है गाने में संगीत निर्देशक उसे अधिकाधिक उची पट्टी में गवाते हैं और उसे आकरण ही चिल लवाते हैं कि सास्ति संगीत में लटा का इस्थान कौन सा है मेरे मसे ये प्रशन खुद ही प्रयोजन ही नहीं है इसका कारण यह है कि सास्ति संगीत और संगीत की तुल्ला में हो ही नहीं सकता जहां गंबीता शास्ती संगीत का इस्थाई भाव है वहीं जल डले और चपलता चित्पत संगीत का मुख बोन धर्म है चित्पत संगीत का ताल पर्थम अवस्ता का ताल होता है जबकि शास्ती संगीत में ताल अपने परिक्रस्ट रूम में पाये जाता है चित्पट संगीत में आधे तालों का उपयोग किया जाता है उसकी लाहकारी बिलकुल अलग होती है आसान होती है यहां गीद और अगहात को ज़्यादा महत दिया जाता है सुलप्ता और लोज को आगे के स्थान दिया जाता है या तिभी चित्पट संगीत गाने वालों को साथी संगीत की उत्तम जानकारी होना आवशक है और वह लता के लिए निशाहाई तीन साले तीन मिनट गाय हुए हैं सित्पट के किसी गाने का एक और एकार खांदानी सासी गायक ही तीन साले तीन घंते की मैफिल इन दोनों का कलात्मक अंदात्मक मूल एक ही है ऐसा मैं मानता हूँ किसी उत्तम लेखा का कोई विर्ष्टित लेख जीवन के रहस का विशाग रूप में वर्णन करता हो वहीं छोटे से सुभासित का या नन्ही सी कहावत में सुन्दर्ता परिपूर्ण से प्रगट हुआ भी जर्ष्टी कोचर होता है उसी पकार तीन हंडों की रंगडार मैफिल का सारा रस लता की तीन मिनट की ध्वानी मुद्रका में आवास्टित किया जा सकता है उसका एक एक गाना एक संपू कलाकरती होता है स्वर ले सब्दाद का वही तिमेरी संगम होता है और मैफिल की विहोसी उसमें समाई रहती है वैसे देखा जाए तो सासी संगीत क्या और चित्वत संगीत क्या अंत में रसिक को आनंद की सामत किस्म गाने में कितना इस पर उसना महट थहरना उचित है मैं तो कहूंगा कि सासी संगीत की रंजक ना हो तो बिल्कुल ही नीरस ठहरेगा अनावार सर्थ प्रतीत होगा और उसमें कुछ कमी सी प्रतीत होगी गाने में जो गानपन होता है वह केवर सासी बैठक के पक्केपन की वज़ए से ताल सुर के निर्दो ग्यान के कारण नहीं गाने की सारी मिटाज सारी ताकत उसकी रंजकता पर मुख्यत अवलंबित रहती है और रंजकता का मर्व अगाशिक वर के समझ कैसे प्यस्टूट किया जाए इस रीती से उसकी बैठक बिठाई जाए और सोताओं से कैसे सादूबाद सारा जाए उसमें समाविष्थ है किसी मनुस का अस्ति पंजर और एक प्रद्वासाली कलाकवाल द्वारा उसी मनुस का तेल चित इन दोनों में से जो अंतर होगा वही गायन के साहती ग्यान उसकी स्वरो द्वारा की गई सुशंग्रता अभिव्यक्ति में होगा संगीत के छेट में लता का इस्थान अबल दर्जे के खांदानी गायक के समान ही मानना पड़ेगा क्या लता तीन घंटे की मैफिल जमा सकती है ऐसा संचय वैक्त करने वालों से मुझे भी एक प्रस्न पूछना है क्या कोई पहली सेवनी का गाया तीन मिनिट की अवधी में चित्रपट का कोई गाना उसकी इतनी कुशलदा और रसो प्रक्ता से गा सकेगा नहीं यही उस प्रस्न का उत्तर उन्हें देना पड़ेगा खांदानी गवाये का ऐसा भी दावा है कि चित्रपट संगीत के कारण लोगों की अभी रूची बिगड़ गई है चित्रपट संगीत ने लोगों में कान बिगाड़ दिये हैं ऐसा आरोब लगाया जाता है पर मैं समझता हूँ चित्वर्थ संगीत ने लोगों के कान खराब नहीं किये हैं, उल्टे सुधार दिये हैं, ये विचार पहले ही व्यक्त किये हैं और उनकी पुर्ण रूचिक नहीं करूँगा, सच बात यह है कि हमारे साहत्री गाया बड़ी ही आद्म संतुष्टी रत्री के हैं, संगीत के छेट में उन्होंने अपनी हुकम साही इस्तापित कर रखी है, साथ सुधता कर्मकान को उन्होंने आवसक्ता से अधिक महत दे रखा है, मगर चित पट संगीत द्वारा लोगों को अभिजात संगीत से जान पहचान होने लगी है, उनकी चिकिस्क और चोकस ब्रती अब बढ़ती जा रही है, केवल साथ सुध और नीरस गाना उन्हें नहीं चाहिए, उन्हें सुवीला और भावुन गाना चाहिए, और यह करांती चित पट संगीत ही लाया है, चित पट संगीत समाज की संगीत विश्यक अभिरूची में प्रभाव साली मोड लाया है, चित पट संगीत की लचकदारी उसका एक और सामर्थ है, ऐसा मुझे लगता है कि इस संगीत की मानताय मर्यादाय सबकुछ निराली है, चित पट संगीत का तंत ही अलग है, यहां नावनेर में की बहुत गुंजाइश है, जैसे सास्थी रागडारी आदी का चित पट संगीत निर्देकों ने उप्योग किया, उसी प्रकार राजिस्थानी, पंजाबी, बंगाली, प्रदेश के लोग गीतों के भंडार को भी उन्होंने खूब लूटा, यह हमारे ध्यान में रहना चाहिए, धूप का कोतुहर करने वाले पंजाबी लोग गीत, रुच और निर्जल राजिस्थान में, पंजय की याद दिलाने वाले गीत, पहाडों की धाडियों, खोरों में ध्वानी, प्रतिधोनी होने वाले पहा विश्थ सहज मरूर गीतों का अतीज सहे मारमिक वा राशा अनुबूल तुपयोग चिटपट छेत के प्रभावाई संगीत निदेशकों ने किया है, और आगे भी करते रहेंगे, थोड़े मैं कहूं तो संगीत का छेत ही विश्थिन है, वहाँ अब तक अल्षित विश्थित आती दिश्थिपूर ऐसा खूब बड़ा प्रांध है, या ति भी बड़े जोज स्वेश की खोज और उपयोग चिटपट के लोग करते चले आ रहे हैं, फल सरू चिटपट संगीत दिनों दिन अधिक अधिक विश्थित होता जा रहा है, कुमार गंधर्व कह करते हैं कि ऐसा कलाकार, उनके जो विचार है, ऐसा कलाकार सताबदियों में शायर एक ही पैदा होता है, ऐसा कलाकार आज हम सभी के बीच हैं, उसे अपनी आँखों के सामने गूमता फिरता देख पा रहे हैं, कितना बड़ा है हमारा भाग है। आपको सहायग वाचन वेतान के बारे में उसका लता मंगेशकर के बारे में आपको बताया है, और आप लोग इसको अच्छे से पढ़िए, लता मंगेशकर अपने हिंदुस्तान की भारत की सुर्व कोकिला के नाम से विख्यात है, उन्होंने 40 से 45 हजार गाने गाए हैं, च भारती गायकी में उनका जो अमूल योगदान है, उसको आपन नकारा नहीं सकते हैं, और उन्होंने जो योगदान दिया है गायकी में, वो अमूल है, उसका कोई मूले नहीं है, इसलिए हिंदुस्तान और भारती सरकार ने उनको हिंदुस्तान का सबसे बड़ी उपादी, सबसे बड़ा भारत रत्न से उनको नवाजा गया है आप लोग इसको अच्छे से पढ़िए लता के बारे में आप लोग और ध्यान से देशिए और इसके कोश्चन अंसर करिए और आगे कोई समझ्या है तो आप मेजन से समपढ़ करिए